तो जवान का सीन बाय सीन ब्रेकडाउन कब आएगा, इसका जवाब तो मुझे भी नहीं पता। एक्चुअली मैं उस जोन में अभी नहीं हूँ, मतलब वो वीडियो मैं लिख रहा हूँ, लेकिन हर बार क्या होता है कि मैं मूवी देखते रह जाता हूँ और वो एंजॉय करने लग जाता हूँ, तो वो थोड़ा सा टाइम लगेगा शायद। बट अभी रेड चिलीज ने रिसेंटली जवान का एक VFX breakdown release किया था, आज उसके बारे में या फिर दो तीन और चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इनफैक्ट एक नया ट्रेलर भी आया है, Bade Miyan Chote Miyan, उसमें भी मैंने कुछ देखा, बात करते हैं, stay tuned.
Running with King Kong, bullets rain down like it's thunder. Ready or not, she got the Glock, she'll put you under. You know we game time on the front line till it's over. Deep in the trenches for ya, like a soldier.
Okay, तो वीडियो शुरू करते ही ना, जब Bade Miyan Chote Miyan का मैं ट्रेलर देख रहा था तो वहाँ पे उन्होंने लिखा है कि the original action heroes are back. But भाई साहब अक्षय कुमार का तो मुझे समझ में आता है, लेकिन टाइगर श्रॉफ कहाँ से ओरिजिनल सुपर हीरो हो गया? मतलब ये स्टेटमेंट उन दोनों के लिए ही इंसल्टिंग है। बट एनीवे, मतलब if you care what I say on my videos, तो मुझे लगता है कि ये मूवी भी ना एक दूसरी गणपति बनने वाली है। बट उन्होंने थोड़ा स्मार्टली प्ले किया, क्योंकि ट्रेलर में सिर्फ अच्छे शॉट्स ही दिखाए जो यूजुअली ट्रेलर में होता है। बट फिर भी यहाँ पे मैंने एक चीज़ देखा, जैसे कि ये शॉट में आप देख सकते हो, हल्का सा मतलब थोड़ा ध्यान से देखने से ही दिखता है कि जब हेलीकॉप्टर आता है ना तो वहाँ पे एक वॉबल है, आप देख सकते हो थोड़ा जूम करके पेड़ों के बीच में, इसको रोटोस्कोपी वॉबल बोलते हैं, यहाँ पे वो वॉबल है। एनीवे, uh, तो वॉबल देखिए अभी क्या है कि रोटोस्कोपी में ये जो ग्लिच होता है, ये मैंने इसके बारे में मैंने बहुत बार बात किया है अपने videos में, ये होता है और ये इसको रेक्टिफाई करना काफ़ी मुश्किल होता है। मतलब आप इमेजिन कीजिए कि फ्रेम बाय फ्रेम आप चीज़ को विदाउट एनी कॉन्टेक्स्ट आप काट रहे हो और फिर बाद में उसको रिफाइन करना ज़रूरी होता है। बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्या ये VFX artist की गलती है? I don't think so, क्योंकि ये बहुत नेचुरल प्रोसेस है, इसको रेक्टिफाई रिफाइन किया जाता है। यहाँ पे कन्विक्शन की प्रॉब्लम है, जो मेकर्स है उन्होंने आ चल, चलेगा ठीक है इसको ट्रेलर में डाल दो, ये वाला चीज़ हो रहा है। तो I think ये मूवी भी वैसे ही होने वाली है। लेकिन पिछले साल की जो सबसे ज़्यादा कन्विक्शन वाली मूवी मुझे लगती है वो है जवान। आ, जवान मेरे हिसाब से एकदम didn't wanted to be a great film, लेकिन जो डिलीवर करना चाहती थी वो अच्छे से डिलीवर किया। और VFX breakdown में मतलब मैंने एक ट्रेलर देख के मैंने एक VFX breakdown बनाया था, काफ़ी सारी चीज़ें सही भी है जो मैंने सोचा था कि ऐसे किया गया है, लेकिन कुछ चीज़ें देख के ना मैं थोड़ा सा शॉक भी हुआ। जैसे कि ये शॉट जहाँ पे SRK पूरे बैंडेज में चढ़ के आते हैं ऊपर, ये शॉट एक्चुअली प्रैक्टिकल है, सिर्फ बैकग्राउंड रिमूवल, मतलब वो जो आसमान है उसको बाद में रिप्लेस करके लगाया गया है, जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। मुझे लगा था कि ये पूरा शॉट CGI है, मुझे ऐसा लगा था, because lighting वाइटिंग सब कुछ प्रैक्टिकल होने के बाद भी it looks surreal, मतलब एकदम आउट ऑफ the world जैसा फील होता है। इनफैक्ट अगर आप बिहाइंड द सीन्स देखोगे ना, VFX breakdown देखोगे, उन्होंने बाद में सेट में करेक्शन भी किया है, क्योंकि एक्चुअल सेट में यहाँ पे एक साइड में पिलर था जहाँ पे कुछ रस्सी वस्सी लटका हुआ था, लेकिन अगर आप एक्चुअल मूवी देखोगे तो उन्होंने वो हटा दिया। सो राइट डिसीजंस, मतलब देखिए उन्होंने चीज़ों को ऐड नहीं किया, उन्होंने चीज़ों को हटाया।
This is the difference. मतलब पोस्ट में चीज़ों को फिक्स किया जाता है, लेकिन ऐसे फिक्स किया जाता है जिससे सीन बेटर हो, ना कि वर्स। और कहाँ पे चीज़ को लगाना इजी होगा, कहाँ पे चीज़ को हटाना इजी होगा, वो समझना भी बहुत ज़रूरी है to plan your shoots and to plan what is going to be. और ये सिर्फ वीडियो में नहीं, स्टैटिक में भी ये इक्वली इंपॉर्टेंट है। और इसी VFX breakdown में हमें ये शॉट भी दिखता है, वो जो एस आर के आग के बीच में जो बैठे रहते हैं, इसमें देखिए थोड़ा सा आग रियल है एंड बाद में आग को वीएफएक्स में एनहांस किया गया। अभी बहुत लोगों को लगता है कि भाई अगर आग लगाना ही है तो सच्ची में लगाओ, उसको फिर वीएफएक्स करने की क्या ज़रूरत है, या फिर अगर वीएफएक्स करोगे तो पूरा ही वीएफएक्स करो, थोड़ा सा भी क्यों लगाते हो। देखिए चीज़ होता है, दो चीज़ें होती है यहाँ पे। एक तो होता है सेफ्टी, ऑफ कोर्स आप बहुत ज़्यादा आग लगाओगे तो उसको कंट्रोल करना भी मुश्किल होता है। दूसरा होता है रेफरेंस, अगर आप बिल्कुल नहीं लगाओगे ना तो आपको रेफरेंस नहीं मिलेगा कि उस शॉट में, उस लाइटिंग में, उस दिन, उस हवा में आग जो नेचुरल, जो एक्चुअल आग है वो कैसा बिहेव कर रहा था। ये दोनों वजह से थोड़ा सा आग लगाते हैं। और रेफरेंस क्यों इंपॉर्टेंट पता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए इस शॉट में, इस मास्क वाले शॉट में रेफरेंस के लिए आग था, इसीलिए यहाँ का जो आग है ना वो बहुत ज़्यादा नेचुरल और अच्छा दिखता है। लेकिन सेम थिंग यहाँ पे जो ये हाथ में टैटू जल के जो रिवील होता है, इसका अगर आप VFX breakdown देखोगे तो ऑफकोर्स ये आग बाद में लगाया गया है, वीएफएक्स आग है for safety reasons of course, but दोनों आग में आप डिफरेंस देखिए, जो टैटू वाला आग है ना वो वीएफएक्स है करके पता चलता है समहाउ कहीं ना कहीं, क्योंकि वो बिना रेफरेंस के बनाया गया। And it is very difficult कि आप अपने इमेजिनेशन से उस दिन उस लाइटिंग में आग कैसे बिहेव करेगा वो थोड़ा सा प्रेडिक्ट करना मुश्किल होता है। तो but it is really difficult to recreate it from scratch. और same thing with double role shots also, क्योंकि यहाँ पे आप ब्रेकडाउन में देख सकते हो कि जब ओल्ड एस आर के मेकअप में यहाँ पे एक्टिंग कर रहे थे तो पीछे एक स्टैंड एंड को रखा गया था, बट uh, जब आप मूवी में देखोगे तो वो स्टैंड एंड को पूरा रिप्लेस करके एक्चुअल एस आर के ने वहाँ पे एक्टिंग किया और दोनों शॉट को कंपोज किया गया। तो यहाँ पे क्वेश्चन हो सकता है कि अगर ऐसे कंपोज करना ही है तो फिर पीछे स्टैंड एंड रखने का मतलब मतलब क्या है। इसका एक ही रीज़न है, वो है टाइमिंग एंड रेफरेंस, क्योंकि जब एस आर के दूसरा वाला एक्टिंग करेंगे तो उनको वो टाइमिंग भी तो मैच करना है कि स्टैंड एंड ऐसे आया था, स्टैंड एंड से एक्टिंग करवा लिया तो उसी टाइम फ्रेम में एस आर के को भी वैसे ही एक्टिंग करना है। And talking about clean chroma work, मैं हमेशा बोलता हूँ कि क्रोमा uh, मैं कभी प्रेफर नहीं करता and it is really difficult to pull off good chroma work. लेकिन यहाँ पे संजय दत्त वाला ये शॉट आप देखिए, ये तो मुझे तो नहीं लगा था कि ये मतलब सी जी आई है, मुझे लगा था ये प्रैक्टिकल है, बट वेरी नीटली डन। और जो ओवरऑल जो मैं चीज़ बोलना चाहता हूँ ना कि इस मूवी में रेड चिलीज ने जो वीएफएक्स किया है, मुझे लगता है कि वो बहुत थॉट आउट है, मतलब काफ़ी प्लानिंग के बाद उन्होंने इस चीज़ को एग्जीक्यूट किया है। क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे इस शॉट में ये जो कपड़े का पीस है, वो जो ताली मारने वाले शॉट में ये जो कपड़े का पीस है, इसको सीजीआई करने का रीज़न सिर्फ यही है क्योंकि टाइमिंग बैठना ज़रूरी है। इतना सब कुछ होके मतलब इतने टाइमिंग के साथ कैमरा पुल ऑफ करना, फोकस मेंटेन करना मुश्किल होता है, तो कहीं ना कहीं तो आपको सीजीआई का हेल्प चाहिए होगा। इनफैक्ट ये शॉट में भी जब एसआरके ताले से विलेन को मारते हैं तो ऑफकोर्स वो ताला will have to be a CGI prop. अभी आप बोल सकते हो कि आजकल रबर के प्रॉप भी मिलते हैं, पर आजकल क्या बहुत पहले से रबर के प्रॉप मिलते हैं जिनको ऐसे कलर किया जाता है ताकि वो लोहे जैसा लगे और बाद में साउंड डिज़ाइनिंग करके फिर उसको लोहा जैसा दिखाया जाता है। बट शायद उन्होंने किया था और शायद लोहा उस हिसाब से बिहेव नहीं कर रहा था। सो, आप समझ रहे हो प्रॉब्लम आया, उसको सॉल्व किया और अच्छे से सॉल्व किया। और ये सिगरेट वाला शॉट, जब सिगरेट शाहरुख खान के मुंह के अंदर जाता है और फिर सिगरेट बाहर आता है, तो of course this is a CGI cigarette. वो तो शायद आपने जब मूवी देखी थी आपको पता चल गया था। और मैंने ना ये ट्रिक करने की कोशिश की थी, वो जो सिगरेट मुंह में छुपाने वाला आ, सीखा भी था मैंने, बट कभी कहीं तो मैंने देखा था कि ये बीड़ी में करना बहुत ईजी होता है सिगरेट से ज़्यादा, लेकिन मेरे पास मतलब मुझे मेरी कभी हिम्मत नहीं हुई कि मैं जलते हुए सिगरेट से ये कभी करूँ। बट यहाँ पे एस आर के ने ये पुल ऑफ किया विथ सी जी आई, और I feel S R के का एक्टिंग कन्विंसिंग था, इसीलिए वो सी जी आई भी काफ़ी सेल हो गया, मुझे ऐसा लगता है। मतलब अच्छा कॉम्बो जो बोलते हैं ना। लेकिन जो शॉट देख के मैं एक्चुअली में रियली में बहुत ज़्यादा शॉक हुआ था वो ये कि एस आर के का ये जो जंप एंड ऊपर से जो वो स्टीम वाला शॉट है, ये मुझे लगा था कि पक्का पक्का प्रैक्टिकल होगा, क्योंकि ऐसे शॉट्स मैंने पहले होते हुए देखे हैं बहुत सारे मूवीज़ में, आ, आपने भी देखे होंगे। बट यहाँ पे क्यों पता नहीं उन्होंने सी जी आई का हेल्प लिया लिया अच्छा किया, दिखने में अच्छा लग रहा है, I am not complaining, but क्या बिहाइंड द रीज़न हो सकता है, बिहाइंड क्या उनका लॉजिक हो सकता है नहीं पता, बट एग्जीक्यूशन अच्छे से हुआ है एंड इट लुक्स गुड. और अब जैसे मैं रेड चिलीज वीएफएक्स के बारे में इतना बात कर रहा हूँ, बट यहाँ पे भी देखिए थोड़ा सा ना उनका झोल है। झोल मतलब क्या, मैं उनको ब्लेम नहीं करूँगा, लेकिन ओवरऑल जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है उसका थोड़ा सा झोल है। क्योंकि आप देखिए उन्होंने जवान का वीएफएक्स ब्रेकडाउन रिलीज़ किया, उन्होंने Tiger 3 का भी वीएफएक्स ब्रेकडाउन रिलीज़ किया था, और वहाँ पे काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग शॉट्स उन्होंने दिखाए कि कैसे कैसे क्या क्या हुआ है। बट ये जो सलमान खान वाला जंप शॉट है, इसके ऊपर मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है, आप लोग जाके देख सकते हो वहाँ पे, शायद यहाँ या यहाँ यहाँ पे कहीं पे लिंक आ रहा होगा, आप जाके उस वीडियो को देखिए। और वहाँ पे मैंने जो जो बोला था वही एग्जैक्टली हुआ है, और ये ब्रेकडाउन उस चीज़ का प्रूफ है। ऐसा नहीं कि उन्होंने ब्रेकडाउन में ये चीज़ दिखा दिया, बट ब्रेकडाउन में टू सेल द फैक्ट कि सलमान खान ने ये जंप किया है, उन्होंने सीजीआई ब्रेकडाउन में एक रोप सीजीआई किया। तो मैं ये बोलने वाला था कि देखिए जो मैंने ब्रेकडाउन में बोला था एग्जैक्टली वही सब कुछ चीज़ें हुआ है। You can see the glitches in this shot, लेकिन उन्होंने उस चीज़ को नकारते हुए यहाँ पे वीएफएक्स ब्रेकडाउन में वीएफएक्स करके दिखाया। मतलब दिस इज सो फनी, मतलब क्यों क्यों करना है। अब बात कर लेते हैं एक और दूसरे ट्रेलर के बारे में, टीजर के बारे में, whatever what was coming, Devara. Devara का एक टीजर आया था, uh, मुझे रिक्वेस्ट आया था बहुत ज़्यादा और मैंने देखा तो मुझे इंटरेस्टिंग लगा। आई फील कि डायरेक्टर्स आर नॉट, जो डायरेक्टर्स का जो कन्विक्शन है, वो ये है कि हमें इस ट्रेंड को फॉलो करना है। कन्विक्शन ये नहीं है कि हमें एक यूनिक स्टोरी बोलना है, ऐसा मुझे लगा, और ट्रेंडिंग थिंग्स के साथ ऐसा होता ही है। बट अगर हम लोग स्पेसिफिकली टीजर के बारे में बात करेंगे तो ये जो पहला शॉट है जहाँ पे वो लोग नाव में चढ़ रहे हैं, ये हो रहा है, इस शॉट में मुझे ऐसा लगा कि this is a complete CGI shot. Basically क्या है कि आप देखोगे कि वो लोग रस्सी से चढ़ रहे हैं, तो मुझे लगा था कि वो सीजीआई है, लेकिन वो सीजीआई नहीं है, क्योंकि आप ऊपर रस्सी में चढ़ रहे बंदे पर अगर आप जूम करोगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे रोप का सपोर्ट है। आप can you can visualise कि वहाँ पे कहीं ना कहीं पे रोप है, मतलब यहाँ पे प्रैक्टिकल शूट भी काफ़ी हद तक हुआ है। अब कलर की बात करें तो सेम थिंग जो मैंने बोला, सिर्फ रेड ही दिखता है, रेड ब्लू एंड ब्लैक, ये तीन कलर में ही पूरा ट्रेलर है। And I would be happy if I am wrong, but मुझे इस मूवी से उतना ज़्यादा उम्मीद भी नहीं है कि बहुत यूनिक सा कुछ बन के आएगा, इतना उम्मीद नहीं है, देखते हैं क्या होता है। बट uh, जो ये चीज़ है कि एक मैं इल्यूजन के बारे में बात करता हूँ, राइट, कि एक ट्रेलर में या फिर एक सीन में लाइट, कैमरा, साउंड, ये सबसे जो इल्यूजन क्रिएट किया जाता है, मुझे इस टीज़र में वो इल्यूजन थोड़ा सा लैकिंग लगा, क्योंकि इस शॉट में जहाँ पे वो गला वो रिप ऑफ होता है, इस शॉट में यू कैन क्लियरली सी कि this guy is holding blood in his mouth, और जैसे ही ये शॉट होता है तो ऊपर का जो ब्लड है वो उनके मुंह से निकला है, नीचे का ब्लड कंपोज्ड है। ये कहीं ना कहीं पता चलता है क्योंकि ये स्लो मोशन में है और एग्जैक्टली उसी पॉइंट में स्लो मोशन शुरू भी होता है। एक कहावत है फिल्म मेकिंग में कि if you can think of a shot then you can shoot it as well. अभी इस ट्रेलर में ना उस चीज़ को मतलब फॉलो किया गया, लेकिन एग्जीक्यूशन में मुझे लगता है कि थोड़ा वो हो गया, क्योंकि देखिए ये जो शॉट है जहाँ पे एनटीआर तलवार से तलवार घुमाते हैं और जो ब्लड ट्रेल है वो मून बन जाता है। आप सोचिए पेपर में कितना बैडएस एक थॉट है कि जो कर्व है होगा, जैसे ऐसे हाथ जाता है, वो जो कर्व है वो कर्व जाके फिर मून बनता है। तो मेरे हिसाब से देखिए अभी क्या है कि वो पेपर में थॉट अच्छा था, जो एग्जीक्यूशन का जो विलिंगनेस था, जो कंसेप्चुअलाइजेशन था वो बहुत सही था, बहुत बैडएस बनता, लेकिन जो एग्जीक्यूशन है मेरे हिसाब से वो उतना अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि जो बेसिक फिजिक्स है, आप देखिए कि एनटीआर का हाथ का जाने का जो पाथ है और ब्लड का फॉर्म होने का पाथ कंप्लीट डिफरेंट है, ऐसा नहीं होगा, मतलब your mind will just reject. ये देख के आपको पता चलेगा कि ओके ये ये पूरा सीजीआई में है, मतलब क्योंकि इस पूरे शॉट में ये जो ब्लड ट्रेल है this is the best actor here. तो मेरे हिसाब से उनको ऐसा नहीं करके, आपने देखा होगा पुराने वेयरवुल्फ मूवीज़ में दिखाते हैं ना कि वेयरवुल्फ चल के आता है और एकदम लॉन्ग लेंस से शूट करते हैं ताकि पीछे का मून बहुत बड़ा दिखता है। तो आई थिंक वैसे करना चाहिए था कि उनका जो ट्रेल है, मतलब हाथ जाने का जो ट्रेल है उसके हिसाब से मून को सेट करना था, इज़ व्हाट आई फील. तब शायद ये ज़्यादा अच्छा लगता। बट जो भी है आप बताइए आप क्या सोचते हो मेरे इस वीडियो फॉर्मेट के बारे में, और अब से videos ऐसे ही आएंगी, मैं इमीडिएटली videos नहीं डाल पाऊँगा, वीक में एक ही वीडियो या फिर मैक्सिमम दो वीडियोस आएंगे वीक में, और ऐसे ही होगा। मतलब मैं काफ़ी सारे कलेक्टिव चीज़ों को लेके मैं उनके ऊपर बात करूँगा, लाइक गुड ओल्ड टाइम्स। तो आप लोग मुझे प्लीज़ बता के जाइए how do you feel about it. And अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा then please hit the like button, don't forget to subscribe for more videos like this. This was Shamim, you are watching KibaKibi. See you in the next video.